जी।
क्या लगता है उस पर क्या क्या हुआ है?
जिस काम के लिए सोच के हम लोग आए हैं वैसा कुछ हुआ नहीं। जिस काम के लिए हम लोग आए हैं वैसा कुछ हुआ नहीं। लोगों के विचार पे हम लोग खरा उतरे नहीं तो क्या फ़ायदा वैसे कुर्सी पे बैठने का। जब जब आदमी
आप आपने मैडम ये भी कहा कि नगर परिषद में हम लोग आए थे भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए।
हम लोग हम लोग तो यही सोच के आए थे जब भ्रष्टाचार को ख़त्म कर देना है नगर परिषद का, लेकिन यहाँ पे आने पे तो और भ्रष्टाचार बढ़ ही गया है।
क्या लग रहा है कि बक्सर नगर परिषद से भ्रष्टाचार खत्म हो पाएगा?
कभी ख़त्म नहीं होगा। यहाँ पे ऐसे ऐसे कुछ लोग हैं कि ज़िंदगी भर भ्रष्टाचार यहाँ पे चलता ही रहेगा।
ठीक है, आज इस्तीफा देने का मेन मकसद क्या है?
क्योंकि जिस मकसद से हम लोग आए हैं वो पूरा हुआ नहीं तो क्या फ़ायदा रहने का उपचेयरमैन बन के, झूठ का खाली नाम लेके क्या करना है।
बक्सर नगर परिषद को क्या लग रहा है, ठगा जा रहा है?
बक्सर नगर परिषद को तो ठगा ही जा रहा है। ऐसे ऐसे ठग बैठे हैं कि इसको ठगा ही जा रहा है।
जनता के बीच आप लोग आए थे जनता के आवाज़ उठाने के लिए, क्या लग रहा है कि नगर परिषद में उन जनताओं का आवाज़ नहीं उठ पा रहा है?
नगर परिषद में जनताओं के साथ कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है। यहाँ पे इतना भ्रष्टाचार बढ़ गया है कि कुछ सही हो ही नहीं रहा है।
आपने ये भी कहा कि अगले स्वतंत्रता दिवस या गणतंत्र दिवस पे हम लोग नगर परिषद से इस्तीफा भी दे सकते हैं या सभागार में
ऐसा हम लोग सोचे हैं कि अगर ऐसा कुछ नहीं हुआ तो अगले स्वतंत्र, यही मेरा स्वतंत्रता दिवस लास्ट होगा।
लास्ट स्वतंत्रता दिवस पे
हाँ।
देश आज़ाद है पर नगर परिषद आज़ाद नहीं।
देश आज़ाद हो गया, देश को हम लोग आज़ाद हुए सतहत्तर साल हो गया, लेकिन हमारा शहर बक्सर नगर परिषद अभी तक आज़ाद नहीं हुआ है।
जी। आज स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बक्सर जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं?
स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएँ प्रेषित करते हैं। उप मुख्य पार्षद ने भी प्रेषित किया है पूरे नगरवासियों को इस स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। और <laughs> उसके बाद उप मुख्य पार्षद ने जो अपना वक्तव्य दिया है, मैं उसका समर्थन करता हूँ। कहीं ना कहीं बक्सर की जनता ने जिस उम्मीदों के साथ नगर परिषद की यह पहली बार आम चुनाव हुआ था कि आम जनता का प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलेगा। इसके पहले पैसे के बल पर सरकारें बनती थी, चूँकि उप वार्ड पार्षद चेयरमैन उप चेयरमैन का चुनाव करते थे। इस बार बिहार सरकार ने ओपन चुनाव किया कि आम जनता का प्रतिनिधित्व मिलेगा, लेकिन जैसा कि उप मुख्य पार्षद महोदया ने ईमानदारी पूर्वक कुर्सी पर रहते हुए इन्होंने स्वीकार किया है कि इनके आने के बाद भ्रष्टाचार में और तीव्रता आई है और भ्रष्टाचार बढ़े हैं और इसका पुख्ता प्रमाण भी हम लोग दे चुके हैं। यहाँ से इतना उप मुख्य पार्षद के द्वारा इतना लिखा पढ़ी किया गया, माननीय मुख्यमंत्री से लेकर हम लोग खूब लिखा पढ़ी किए हैं, लेकिन अब जो जांच कमेटी के लोग आ रहे हैं, जो एडीएम आ रहे हैं जांच करने, वो हम ही लोग से बोल रहा है कि आप लोग एक फैमिली के मेंबर हो गए, मिल बांट के रहिए। तो मिल बांट के रहने के लिए हम लोग नहीं आए थे, कोई और आया होगा, उसका सपना होगा पैसा कमाने के लिए, लेकिन हम लोग बक्सर की जनता को एक मैसेज देने के लिए आए थे कि <laughs> ईमानदारी से भी काम किया जा सकता है। लेकिन आम जनता तो ये समझ नहीं पा रही है कि उपचेयरमैन का कोई अधिकार नहीं है। या तो बिहार सरकार को उपचेयरमैन जैसे और राज्यों में होता है कि डायरेक्ट चेयरमैन का चुनाव होता है, उपचेयरमैन का चुनाव ही ना करे, अगर कराई है तो कुछ अधिकार दिया जाए, कुछ अधिकार नहीं है और <laughs> चुपचाप हम लोग क्यों, हम लोग कमीशन लेने और ठेका करने नहीं आए थे, हम लोग की छवि वो नहीं है। और लेकिन यहाँ पे गलत लोगों के बीच में हम लोग आ गए हैं और लगातार हम लोग क्या कहा जाए, ऊपर से लेके नीचे तक लगातार हम लोग इतना पत्राचार, आज से पाँच छः महीना पहले 110 रोड नाली बना, पीसीसी निर्माण हुआ और लगातार हम लोग <laughs> उस पर माननीय उप मुख्य पार्षद के पैड पे हम लोग दे दिए कि शहर की जनता तो सबको गाली दे रही है, उसको क्या पता है कि किसको किसका अधिकार है किसका अधिकार नहीं है। हम लोग माननीय मुख्यमंत्री से लेकर अपर मुख्य सचिव तक <laughs> माननीय जिलाधिकारी को ज्ञापन दे दिए और प्रमाण के साथ कि पाँच ही महीना में ये रोड कैसे पूरा टूट गया। आम जनता तो सीधे गाली जनप्रतिनिधियों को देगी, लेकिन उसके बाद भी <clears throat> केवल लिपापोती हो रही है। तो मुझे लग रहा है कि कहा गया है ना कि कुर्सी है ये तुम्हारा जनाजा तो नहीं है, कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते। तो हम लोग उतरना पसंद करते हैं, करेंगे, उतरना पसंद कर, करेंगे, लेकिन कोई चोर की नज़र से हमें देखे ये कहीं पसंद नहीं है। मैं उप मुख्य पार्षद महोदय को तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ कि अगर जनता के विश्वास पे आप खरा नहीं उतर पा रही हैं तो फिर रहने का कोई अधिकार नहीं है। मैं आपका समर्थन करता हूँ।
इस्तीफा देने के बाद जो किया गया था उसके लिए।
क्या?
इस्तीफा।
हाँ, वहीं एक हाईकोर्ट एक मामला है, अंतिम प्रयास इन्होंने आपसे ही बताया कि अंतिम प्रयास एक है, कुछ दिन एक हाईकोर्ट का एक मामला है, वहाँ पे अगर सफलता मिल गई तब तो ठीक है, असफलता नहीं मिली तो हम लोग सीधे अब तो मान माननीय न्यायालय के शरण में हम लोग जा रहे हैं और वहाँ से आने के बाद हम लोग सीधे आगे। <laughs> मैं इतना जरूर कहूँगा कि आगे जो जिसको तैयारी करनी है तैयारी करें, हम लोग इस चुनाव में नहीं रहेंगे। प्रमाण के रूप में लगातार पत्राचार हम लोग कर रहे हैं और लगातार किए हैं, हम लोग इतना पत्राचार किए हैं, अगर <laughs> मैं दिखाने लगूंगा तो कोई अभी, अभी तक नगर परिषद के इतिहास में कोई इतना पत्राचार नहीं किया होगा। शिकायत, शिकायती लेटर <coughs> मुख्यमंत्री के जनता दरबार में हम लोग आवेदन दिए, यहाँ के नगर परिषद के भ्रष्टाचार के खिलाफ आया डीडीसी के यहाँ दो बार डेट दे के हम लोग गए और वो नहीं मिले, तीसरी बार हम <laughs> मिले तो सारा प्रमाण हम लोग दिए। आज तक उसमें क्या हो रहा है, जितना जांच कमेटी भी बनी उसके बाद कोई रिपोर्ट हम लोग को नहीं मिला है कि उसमें क्या हो रहा है। तो जबकि प्रमाण के रूप में मैं बता रहा हूँ कि जो पिछली बार जिस भ्रष्टाचार की मैं बात कर रहा हूँ उसमें <laughs> पूरा प्रमाण मेरे पास है। आप जेई का नाम बताइए, कौन सा जेई का प्रमाण है, उसका सबका कॉल रिकॉर्डिंग है कि कितना कमीशन लिया है, कितना कौन कौन लिया है, सबका प्रमाण है। क्योंकि जो जिसने काम कराया था उसके <laughs> मैंने बात किया है। और <laughs> आप कर्मचारी का नाम बताइए नगर परिषद का, उसका मैं प्रमाण दे रहा हूँ। उसके बाद भी अगर कार्रवाई नहीं हो पा रही है तो इसका मतलब कि ऊपर से लेके सिस्टम नीचे तक सब सिस्टम में है और उस सिस्टम में हम लोग नहीं शामिल होंगे, सब लोग शामिल होगा, हम लोग शामिल नहीं हुए थे और नहीं होंगे, इसका पुख्ता प्रमाण है। मैं पूरी ईमानदारी के साथ ये बात कह रहा हूँ, बोलिएगा तो गीता कुरान जिस पे हाथ रख के कहना होगा मैं कह दूंगा कि मैंने भी कमीशन दिया है।
अगर लेने का प्रमाण किसी के पास है तो कह दे, मैं स्वीकार कर लूँगा, लेकिन दिया है। और मैं यही प्रयास कर रहा हूँ कि मैं खुद मेरे पे एक एफ आई आर हो, क्योंकि कमीशन देना भी और दूसरे का ही मैंने दिया है, लेकिन प्रमाण के लिए मैंने दिया, उसका प्रमाण मेरे पास है, तो उसलिए दोषी मैं भी हो गया हूँ। अगर आ, <coughs> हम लोग लगे हैं, अगर मुझ पे भी एफ आई आर हो गया तो मैं सफल मानूंगा, अगर नहीं हो पाया तो फिर यहाँ पर रहने का कोई मतलब नहीं रहा।
देश तो आज़ाद हो गया, और देश आज़ाद होने के बाद क्या लगता है कि बक्सर नगर परिषद भी आज़ाद?
मैं आज बता रहा हूँ, आपके सवाल का जवाब मैं दे रहा हूँ कि जब हम लोग अंदर आ रहे थे तो ये दिल से हमें नहीं लग रहा था कि हम लोग झंडा तोलन करने लायक हैं। आके पंद्रह अगस्त के दिन और बहुत देश हमें देता है सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखे जन गण मन गा के, लेकिन दिल से हम लोग उस लायक नहीं हैं। जो दायित्व तो मिला है केवल हम लोग पाकिट भर रहे हैं कि कैसे दूसरे का हक मार लें, और फिर ये देशभक्ति है। ये मैंने स्वतंत्रता दिवस पे मुझे नहीं लग रहा है कि हम लोग का कर्म ऐसा है कि हम लोग स्वतंत्रता दिवस के के अवसर पे हम लोग राष्ट्रगान गाएं। राष्ट्रगान से बेहतर होगा कि हम लोग ईमानदारी पूर्वक काम करें, वहीं भारत माता को सच्ची सच्चा नमन होगा। जहाँ ईमानदारी दिखाने की बात आती है वहाँ पे तो हम लोग बेईमान हो जा रहे हैं, चोर हो जा रहे हैं, और उसके बाद केवल एक दिन देशभक्ति गीत गाने से ये परिवर्तन नहीं होने। परिवर्तन करने के लिए मानसिकता सबको बदलनी होगी और निजी स्वार्थ को छोड़ना होगा। मुझे लग रहा है कि हम लोग बहुत गलत जगह पे आ गए हैं।